हेलो नमस्ते friends, SG chemistry YouTube channel पर दोस्तों आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं RPVT exam 2020 की आपको आंसर की लाया हूं आपके लिए। दोस्तों मैंने बायोलॉजी और केमिस्ट्री के आंसर की पहले डाल दी है, जिसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। दोस्तों इसके साथ साथ मैं आपको फिजिक्स के आंसर की आज बताने आया हूँ। दोस्तों मैं एक केमिस्ट्री का टीचर हूँ, लेकिन मैं फिजिक्स के आंसर की मैंने किसी साथी टीचर से मंगवाई है, उन्हें थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस था तो उन्होंने दो एक दो दिन में सोल्व करके मुझे दिया है, तो मैं उनके हिसाब से ही आपको आंसर बता रहा हूँ। इनमें एक दो क्वेश्चन में अगर आपको मिस्टेक लगे तो आप मुझे बता देना। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपके सेकंड is correct answer हो जाएगा। यहाँ पर प्रतिरोध के बारे में पूछा गया है। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपसे जो इंपॉर्टेंट बात थी वो मुझे देखो, इसमें जो पहले से ब्लैक पेन से टिक लगे हुए हैं वो किसी स्टूडेंट के हैं, तो आपको वो राइट आंसर नहीं मानने हैं। जो मैं रेड पेन से लगा रहा हूँ आपको वो राइट आंसर मानने हैं। सेकंड का आपके थर्ड आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से आपके हर एक क्वेश्चन का आंसर चलता रहेगा, आपको दिक्कत लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन मैं यह कहूँगा अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता दें कि सर इसका आंसर मुझे ये नहीं बल्कि ये लग रहा है, तो मैं सर को वापस वो क्वेश्चन भेजूंगा, वो उसकी एक बार दोबारा से फिर जाँच कर लेंगे। ठीक है, और पहले की तरह ही मैं डिस्क्रिप्शन में उसका अगर रॉन्ग आंसर होता है तो उसके बारे में मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा कुछ ही देर में और आपको बता दूंगा। इसका सदिश वाले का थर्ड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आप मुझे एक बार ज़रूर बताना कि सर कौन सा क्वेश्चन में आपको डाउट है। जिस क्वेश्चन में आपको डाउट लगेगी सर नहीं इसका आंसर तो ये होने वाला है, तो आप मुझे बता देना, मैं आपके लिए सर को वो क्वेश्चन वापस से भेजूंगा और सर मुझे उसका वापस से सॉल्यूशन दे देंगे। ठीक है दोस्तों, दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि गलती इंसान से ही होती है। ठीक है, अगर गलती ना हो तो फिर वो भगवान बन जाएगा। इसलिए देखिए केमिस्ट्री में मैंने दो क्वेश्चनों के आंसर गलत बताए थे, तो मैंने उसके बारे में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया था थोड़ी देर बाद कि इस क्वेश्चन का आंसर बेटा ये नहीं बल्कि ये होगा। बायोलॉजी में भी मेरे तीन चार क्वेश्चनों के आंसर गलत डाल दिए थे जल्दीबाजी में, क्योंकि आपको फटाफट से आंसर की देखनी थी, तो उस वजह से फिर मैंने उसके बारे में भी डिस्क्रिप्शन में डाल दिया था। ठीक है, लाइव क्लास में मैंने सारे क्वेश्चन केमिस्ट्री के सोल्व करवाए थे, तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। हम <coughs> हम निरंतर काम करते हैं ऐसी चीज़ों पर, आपको उस चीज़ की टेंशन नहीं है, क्योंकि मेहनत करना ही हमारा धर्म है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आपके जो ये न्यूटन वाला है, इसका फोर्थ आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा एक हज़ार अठहत्तर न्यूटन। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपके सामने छह क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। इसी तरह से आपके पूरे पैंतालीस क्वेश्चन आएंगे। लगभग लगभग हर एक क्वेश्चन का आंसर सर ने बताया है, और जहां तक मुझे विश्वास है हर एक क्वेश्चन का आंसर करेक्ट आंसर भी होगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि उन्होंने कोई ऐसे फेक आंसर नहीं दिए हैं। सातवें का आंसर आपके थर्ड आंसर करेक्ट आंसर होगा सोलह जूल, उन्होंने सोल्व करके उसके बाद दिए हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर आठवां क्वेश्चन आपके ये न्यूटन्स के एक बल का फाइव के जी द्रव्यमान की वस्तु पर 10 सेकंड के लिए द्रव्य लगाया जाता है, तो वस्तु का प्रारंभिक वेग है, तो ए वस्तु का अंतिम संवेग क्या होगा? तो इसका थर्ड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा पिचासी किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगला क्वेश्चन आपके लिए नौवां क्वेश्चन आता है, बीस के जी द्रव्यमान और जीरो पॉइंट तीस मीटर त्रिज्या की एक समान वलय इक्कीस सौ चक्कर प्रति मिनट की दर से अपनी ज्यामितीय अक्ष के सापेक्ष घूम रही है, तो इस वलय की घूर्णन गतिज ऊर्जा, तो सेकंड आंसर हो जाएगा तैंतालीस पॉइंट चार किलो जूल।
अगला क्वेश्चन आपके लिए निकल के आ रहा है, यहाँ पर इसमें सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण आपसे पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके सेकंड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा एक बटा दो M minus M R square plus R. अगला क्वेश्चन है आपके लिए, इसमें कोणीय संवेग पूछा गया है आपसे, तो इसका कोणीय संवेग आपको बताना था। कोणीय संवेग में first answer zero point seven five kilogram metre square second inverse answer हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपके लिए, तो इसमें गुरुत्वीय विभव का परिमाण पूछा है आपसे, तो गुरुत्वीय विभव का आपको मान बताना था, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके थर्ड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन रूट तीन जी एम अपॉन एल, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, आपके तेरहवां क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, तो दोस्तों अगर आपको किसी क्वेश्चन के आंसर इसमें आपसे पूछा गया है ऊर्जा में वृद्धि की गणना, तो इसका सेकंड आंसर हो जाएगा दो पॉइंट सात सात इंटू टेन के माइनस पाँच। दोस्तों आप अगर आपको किसी क्वेश्चन में अगर दिक्कत आ रही है, दिखाई नहीं दे रहा, तो अपने वीडियो की क्वालिटी जरूर बढ़ा लें, क्योंकि मैं जितना अच्छे से डाल सकता था उतने अच्छे से मैंने डालने की इसकी कोशिश कर ली है, ठीक है दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन आपके लिए फोर्टीन नंबर है, इसका फोर्थ आंसर हो जाएगा तीन अनुपात एक इज करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो ये आपके कार्य की गणना के बारे में पूछा गया है कि जल जल की एक बूंद के लिए है तो उसकी कार्य की गणना करो, तो इसके लिए सेकंड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा दो पॉइंट एक दो इंटू टेन की पावर माइनस छः जूल। <coughs> अगला क्वेश्चन है, आदर्श ऊष्मा स्रोत की आवश्यक विशेषताएं क्या होती है? तो आदर्श ऊष्मा स्रोत की आवश्यक विशेषताएं क्या होती है, ये इसका आंसर आपके थर्ड आंसर हो जाएगा अपरिमित ऊष्माधारिता, ठीक है, अपरिमित ऊष्माधारिता। इसके बाद सत्रह सत्रहवां क्वेश्चन आपके आता है, कार्नो इंजन वाला पूछा गया है, तो इसमें ताप की गणना के बारे में पूछा गया है, दक्षता देके ताप पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके फोर्थ आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर पॉइंट तीन केल्विन। अगला क्वेश्चन है, किसी गैस के अणु का दाब इसमें स्थिति में माध्य मुक्त पथ का मान ज्ञात करना है आपको, तो इसका थर्ड आंसर हो जाएगा बारह गुणा टेन की पावर माइनस पाँच मीटर, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन आपके लिए निकल के आया उन्नीसवां क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको हाइड्रोजन का ब्रोमीन अणु का द्रव्यमान अस्सी एक्स हाइड्रोजन अणु का द्रव्यमान पूछा है, तो ये एक अनुपात सॉरी रूट अस्सी अनुपात एक हो जाएगा। फोर्थ आंसर करेक्ट आंसर होगा आपका। दोस्तों इसमें जो पेन से लगे हुए ना वो आपको राइट नहीं मानने, क्योंकि ये किसी स्टूडेंट का पेपर है, हमने उससे लेके उसके बाद हम आंसर की डाल रहे हैं, ठीक है। तो इसका सेकंड आंसर हो जाएगा आपके वन पॉइंट टू फाइव सेकेंड, ठीक है, वन पॉइंट पच्चीस, एक पॉइंट पच्चीस सेकेंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके, तो इसमें नया आवर्तकाल आएगा, तो आवर्तकाल पूछा गया है, कुछ इसने डिफरेंस क्रिएट करके आपसे आवर्तकाल पूछा है, ट्वेंटी वन क्वेश्चन, तो इसका थर्ड आंसर हो जाएगा T by two, T by two. देखो सबके क्वेश्चंस अलग अलग होंगे, पहला कौन सा होगा दूसरा कौन सा होगा, क्योंकि वो आपके पेपर की बुकलेट नंबर पे डिपेंड करता है। तो आप अपने क्वेश्चन कौन सा है उस क्वेश्चन के आधार पे अपना आंसर मिलाएं, कि उसमें ऐसा नहीं है कि मैंने सी बोल दिया तो थर्ड आंसर ही होगा, ठीक है।
इसका सेकंड आंसर हो जाएगा बारह पॉइंट सोलह इंटू टेन की पावर छः न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन आपके है, तो इसमें विद्युत विभव क्या होगा। इसमें विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव की गणना पूछी थी आपसे, तो किसी के लिए वलय के केंद्र पे, तो इसका फोर्थ आंसर हो जाएगा विद्युत क्षेत्र जीरो हो जाएगा, विद्युत विभव के क्यू अपॉन आर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें आवेश क्यू देने के लिए किया गया कार्य क्या होगा। तो इसमें कार्य की गणना करने के लिए आपसे पूछा गया है, तो इसके लिए आपके सेकंड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा डब्लू बराबर Q square upon four pi epsilon naught R. ठीक है दोस्तों, अगला पच्चीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, तो इसमें संधारित द्वारा संग्रहित ऊर्जा के बारे में पूछा गया है कि कितनी जूल ऊर्जा संग्रहित संधारित करेगा। तो इसके लिए आपके थर्ड आंसर हो जाएगा one point five into ten की पावर माइनस दो जूल। ठीक है दोस्तों, आपके पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, बीस क्वेश्चन और बचे हैं। छब्बीसवां क्वेश्चन, इसके लिए विद्युत धारा प्राप्त कर रहा है, यानी पृथ्वी का वायुमंडल कितनी विद्युत धारा प्राप्त कर रहा है प्रोटोनों के प्रत्येक के कारण, तो इसका सेकंड आंसर हो जाएगा zero point eight two milli ampere. ठीक है, zero point eight two milli ampere. अगले क्वेश्चन में आपको बैटरी द्वारा दी गई ऊर्जा का मान ज्ञात करना है कि प्रति मिनट बैटरी के द्वारा दी गई ऊर्जा कितनी है, तो इसमें थर्ड आंसर हो जाएगा एक हज़ार अस्सी जूल प्रति मिनट। कितना? एक हज़ार अस्सी जूल प्रति मिनट। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये आपके शायद व्हीटस्टोन ब्रिज है, कुछ ऐसा व्हीटस्टोन ब्रिज ही होता है मेरे ख्याल से। तो उसमें आपसे पूछा गया है ये प्रवाहित धारा का मान, तो ये आपके थर्ड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, एक एम्पियर। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो इसमें कुंडली की त्रिज्या आर के बारे में कुछ पूछा गया है, रिलेशन है आपके विद्युत चुंबकीय क्षेत्र का, तो इसमें देखिए इसका राइट आंसर है वो सेकंड आंसर हो जाएगा zero point seven six R. कितना? Zero point seven six R. Thirty question की तरफ बढ़ते हैं, तो इसमें आपके ये संबंध पूछा है चुंबकीय पारगम्यता होती है, चुंबकीय माध्यम की चुंबकीय पारगम्यता, तो इसका सेकंड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा म्यू बराबर बी अपॉन एच। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थर्टी वन क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो ये आपके चुंबकीय क्षेत्र का मान पूछा है किसी बिंदु पे, ये बिंदु दे रखा है, उस बिंदु पे आपसे चुंबकीय क्षेत्र का मान पूछा है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर फोर्थ हो जाएगा mu naught I upon four pi R two root two minus one plus pi by two. अगले की बात करें तो ये बीस सेंटीमीटर दूर स्थित अक्षीय बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की गणना के बारे में पूछा गया है आपसे ये क्वेश्चन थर्टी टू नंबर का, तो इसका फोर्थ आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट वन टू गाउस। ठीक है, थर्टी थ्री क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थर्टी थ्री क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो ये एक एल सी आर श्रेणी परिपथ है, इसमें अर्ध शक्ति आवृत्तियों के मान ज्ञात करने हैं, अर्ध शक्ति आवृत्तियों के मान ज्ञात करने हैं, तो इसके लिए आपका राइट आंसर फोर्थ हो जाएगा ग्यारह पॉइंट नौ किलो हर्ट्ज और बारह पॉइंट एक किलो हर्ट्ज। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इस स्रोत के लिए निर्गम शक्ति, इसने शक्ति का मान पूछा है, वाट में शक्ति का मान पूछा है, तो थर्टी फोर क्वेश्चन का आंसर आपके करेक्ट आंसर आपके फर्स्ट आंसर हो जाएगा थ्री पॉइंट टू वाट। कितना? थ्री पॉइंट टू वाट आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो ये इसमें पूछा है आपसे सरल आवर्त गति करने वाले कण के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। आपसे राइट कथन पूछा है, तो इसका आंसर आपके फोर्थ आंसर हो जाएगा कण का वेग चरघातांकी रूप से घटता है, कण का वेग चरघातांकी रूप से घटता है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यह है प्रधान बिंदुओं के लिए। तो दोस्तों इसका सर ने राइट आंसर नहीं बताया, अगर किसी बच्चे को राइट आंसर हो तो वो कमेंट में ज़रूर बताए। 36 क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा बच्चा एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और 37 का भी ज़रूर बताएं। सर ने दो क्वेश्चनों के आंसर मुझे नहीं भेजे हैं, 36 और 37 के क्वेश्चन का आंसर सर ने मुझे नहीं बताया है, इसलिए मैं आपके लिए उनका आंसर की भी नहीं बता रहा हूँ। अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो आप केवल, मैं तो नहीं बता पाऊँगा इस पेपर का सॉल्यूशन आपको, क्योंकि मैं केवल केमिस्ट्री सब्जेक्ट का आपको सॉल्यूशन बता सकता हूँ, जिसका सॉल्यूशन मैं पहले से डाल भी चुका हूँ, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ अड़तीसवां क्वेश्चन है, इसमें प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पूछिए तो फोर्थ आंसर हो जाएगा पाँच हज़ार अंगस्ट्रोम। कितना? पाँच हज़ार अंगस्ट्रोम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में किस वैज्ञानिक द्वारा सर्वप्रथम ऊर्जा के क्वांटीकरण पर विचार किया गया था, यानी ऊर्जा जो क्वांटीकृत है उसके बारे में विचार किसके द्वारा किया गया था, तो ये किया गया था प्लांक के द्वारा। तो फर्स्ट आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा किसके द्वारा? प्लांक के द्वारा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो यह है डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य में वृद्धि कितने प्रतिशत होगी। डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य में ये एक कण की ऊर्जा आधी कर दी जाए तो डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य में तो ये फर्स्ट हो जाएगा इकतालीस परसेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा? इकतालीस परसेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपके लिए तरंग दैर्ध्य का मान ज्ञात करना है आपको। ये किसी हाइड्रोजन परमाणु के लिए दिया गया है, वैसे केमिस्ट्री का क्वेश्चन भी है लेकिन मैंने सोल्व नहीं किया है, उन्हीं सर ने भेजा है मेरे को। इसका फर्स्ट आंसर हो जाएगा सोलह बट्टे तीन आर एच, रीडबर्ग नियतांक जो है, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़े तो इसमें त्रिज्या फर्मी में पूछी है, फर्मी का मान टेन की और माइनस फिफ्टीन होता है, आपको सभी को पता है। तो इसका राइट आंसर आपके फोर्थ आंसर हो जाएगा फोर पॉइंट एट फर्मी। कितना? Four point eight fermi right answer हो जाएगा। फोर्टी थ्री की तरफ हम बढ़ते हैं तो इसमें आपसे पूछा है, ये इसमें चारों में से कोई एक ग्राफ बताना था आपको जो इसके लिए बिल्कुल सुटेबल हो। इस ग्राफ का आंसर आपके फर्स्ट आंसर हो जाएगा, पहला वाला आंसर बिल्कुल बढ़ता हुआ ग्राफ है जो। उसके बाद 44 की अगर हम बात करें तो इसमें प्रवर्धक का वोल्टता लाभ पूछा है आपसे, तो वोल्टता लाभ की अगर हम बात करें यहाँ पर तो इस क्वेश्चन का आपके सेकंड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा जिसका 600 मान होगा। कितना? 600, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़े तो इस क्वेश्चन का 45 क्वेश्चन का राइट आंसर आपको, वैसे तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन था क्योंकि इस क्वेश्चन को तो डायोड वाले तो बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन आते हैं, आपको बस पहचानना ही होता है कि कौन सा डायोड है उसके हिसाब से आपको आंसर करना होता है और ये फटाफट से राइट आंसर हो जाता है। इसका फर्स्ट आंसर है एंड ओड, कौन सा? एंड डायोड होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों अगर आपका जेट का पेपर है तो आज मैं शाम से चार बजे के समथिंग लाइव आने वाला हूँ, तो आप उसका भी ध्यान रखें। आज मतलब पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस, ठीक है, पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस तीन दिन हम लाइव क्लास लेंगे, ठीक है दोस्तों। Thank you very much.